तो फ्रेंड्स मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए। तो आज का ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। Welcome back to my channel.
Hello दोस्तों, और अभी बजे हैं सुबह के छः और आप देख सकते हैं सभी लोग लेटे हुए हैं और मैं तैयार हो गई हूँ, रेडी होके जा रही हूँ कहीं। और ये संयोग बस बैठा है, इसको थोड़ा सा वो रहती है कि मम्मा से मिल मिल लूँ मैं, क्योंकि मम्मा जा रही है और मैं कहीं जा रही हूँ। और सुबह छः बजे ये देखिए मैंने अपने लिए खाना बना लिया है, वैसे तो और पूरा किचन फैला हुआ है और अब मैं इसको साफ़ नहीं करूँगी क्योंकि मुझे अभी निकलना है। और सुबह के छः बजे हुए हैं और छः बजे आप देख सकते हैं इस टाइम पर बहुत ज़्यादा ठंड होती है और कोहरा होता है। तो बस मैं वही ये देखिए हम लोग निकल भी गए हैं, फिर मैंने वीडियो नहीं बनाया था तो पापा को दिखाने के लिए जा रहे हैं हम लोग। पापा की तबीयत ठीक नहीं थी तो उनको दिखवाने के लिए हम जा रहे हैं। और यहाँ पे बहुत भयानक वाला कोहरा है, कुछ भी नहीं दिख रहा है। और ये चाचा हैं और हम लोग गांव पहुँच गए हैं। गांव से मुझे छोटे चाचा को लेना था और ये बीच वाले चाचा हैं तो यहाँ पे भी आग ताप रहे थे तो उन्होंने गाड़ी देखी तो वो आ गए कि क्या हुआ, कहाँ जा रहे हो। तो फिर बताया कि वहाँ मतलब पापा को दिखाने जा रहे हैं। तो ये जो चाचा हैं ये बीच वाले हैं और ये उनका यहाँ पे घर है। और सबसे छोटे चाचा को साथ में लेके जा रहे थे, गाड़ी वही ड्राइव करेंगे क्योंकि कोहरा बहुत होता है तो सर्विस से पापा को <laughs> इतना विश्वास नहीं होता है तो वो चाचा को ही लेके जाते हैं सर्विस का। उन्हें लगता है कि ये थोड़ा सा तेज़ चलाएंगे या जो भी है तो चाचा को लेके जाते हैं। तो सर्विस बगल में बैठे हुए हैं, चाचा छोटे वाले चाचा जो हैं ड्राइव कर रहे हैं और हम लोग पीछे बैठे हुए हैं। और ये सारा सामान लाद के लेके जा रहे हैं। क्या है कि बुज़ुर्ग आदमी जो होते हैं ना वो बहुत ही दूर का सोच के चलते हैं, तो वो सारा सामान भी लेके गए थे कि शायद एडमिट होना पड़ा तो कोई दिक्कत नहीं होगी क्योंकि सर्दी का सीज़न है, तो कम से कम छः पाँच छः कम्बल <laughs> लेके गए थे। और कोहरा दिखाने की कोशिश कर रही हूँ मैं, यहाँ पे बहुत ज़्यादा कोहरा और ठंड तो इतनी है कि मतलब मैं बता नहीं सकती, बहुत ज़्यादा ठंड है। और आप पापा को देख के आपको लग ही रहा होगा कि मतलब गाड़ी के अंदर भी शॉल वाल ओढ़ के और बिल्कुल वो होके बैठे हैं। और अब हम लोग पहुंच चुके हैं झांसी। तो झांसी में मतलब जैसे ही हम लोगों ने एंटर किया था ना, दस बज चुके थे और गाड़ी बहुत स्लो चलानी पड़ती है कोहरे में, आप सबको पता ही है, इसीलिए इतना टाइम लग गया था। तो दस बज चुके हैं और यहाँ पे धूप भी अच्छी खासी निकल गई है। तो बस हम लोग वहाँ पे जाएंगे और पापा को दिखाएंगे। तो ये देखिए, ये है यहाँ का medical college, Maharani Lakshmibai medical college Jhansi. तो आप सभी जानते ही होंगे कि झांसी की ही थी महारानी लक्ष्मीबाई तो उनके नाम पर है ये। और झांसी वैसे लक्ष्मीबाई के नाम से ही जाना जाता है जो बाहर के लोग हैं। तो हमारे यहाँ से वैसे ज़्यादातर ट्रीटमेंट के लिए झांसी ही जाते हैं। यहाँ पे मेडिकल सुविधाएँ बहुत अच्छी हैं, ज़्यादा हैं। तो ये देखिए यहाँ पे हम गलत मुड़ गए थे तो ऐसा होता नहीं है कि चाचा कभी <laughs> एक दो किलोमीटर गलत ना घुसे हम लोग कहीं। तो ये घुस गए थे और मैं क्या, मैं आगे गई और मैंने कहा कि नहीं चाचा ये गलत रास्ता है, इस रास्ते में हॉस्पिटल नहीं है। भाई पहले पापा का एक जगह एक बार ऑपरेशन हो चुका है तो वहीं जा रहे हैं, उन्हीं डॉक्टर के पास जाएँगे, क्योंकि वही समस्या दोबारा से हो रही है उनको। तो देखिए यहाँ गलत आ गए थे, फिर यहाँ से हम लोग बैक होंगे, फिर जाएँगे, क्योंकि इनका बस इतना होता है कि थोड़ा सा ये लोग इतना नहीं देख पाते हैं कि, और फिर ये दिक्कत इनकी नहीं है, दिक्कत ये है कि यहाँ पे एक जैसी ही रास्ताएँ होती हैं सारी। तो यहाँ से देखिए फिर हम लोग बैक होंगे। मैंने कहा, मैंने अब आ गए हैं हम लोग सही जगह पर। तो ये है वो हॉस्पिटल। अंदर का मैंने बनाया नहीं था क्योंकि इनके यहाँ सीसीटीवी लगे होते हैं और डॉक्टर बड़े ख़तरनाक होते हैं, तो मैं बाहर से ही बना रही थी। तो ये आ, आ, खुराना हॉस्पिटल है, डॉक्टर नवल खुराना जो हैं यहाँ के डॉक्टर हैं। तो पहले भी हम लोग यहाँ आ चुके हैं, रह चुके हैं, आठ दस दिन हम लोगों ने रुके थे यहाँ पे, पापा का ऑपरेशन हुआ था तो हम ही सब लोग रुके थे, इतने ही लोग रुके थे, एक दो और थे, विनय था, दीपू था। तो मतलब हमारे यहाँ कहीं भी हम लोग जाते हैं, जैसे पापा को अगर दिखाने लेके जाते हैं तो वो पूरी गाड़ी भर के चलते हैं, इसीलिए मारुति वैन से जाते हैं ताकि उसमें ज़्यादा लोग आ जाएं। तो पापा को लगता है कि मतलब जितने लोग जा सकें उतने लोगों को वो लेके जाते हैं। तो अभी फ़िलहाल हम लोग तीन आए हैं, सर्वेश है, मैं हूँ, चाचा हैं और पापा हैं। और जब ऑपरेशन के लिए पिछली बार आए थे तो उसमें विनय था, दीपू था, ये वाले छोटे चाचा थे, सर्वेश था, मैं थी और संयोग भी था। तो हम लोग और आठ दिन तक रुके थे। मतलब पूरा ये नहीं सोचते हैं कितने सारे रुकेंगे, खर्चा होगा, ये वो कुछ नहीं, प्राइवेट रूम ले लिया, आराम से पड़े रहे। वो लोग भी कहते हैं कि बताओ ये <laughs> आराम करने आए हैं ये लोग और हम लोग खा रहे हैं खाना। पापा के टेस्ट वगैरह हो चुके हैं, रिपोर्ट आनी बाकी है, तब तक हमने सोचा चलो गाड़ी में बैठ के खाना खा लेते हैं। और मैं अपना रोटी बना के लाई थी, अम्मा ने पूरियाँ बनाई थी, तो वही खा रहे थे हम लोग। तो मैं आपको दिखा रही थी। तो आगे सर्वेश और चाचा खा रहे हैं और पीछे मैं और पापा बैठे हैं। अल्ट्रासाउंड हो चुका है इनका, बस रिपोर्ट आनी बाकी है। तो फिर इसके बाद डॉक्टर बता देगा कि क्या दिक्कत है। तो ये देखिए खाना मैं दिखा रही थी, अम्मा ने इतना भर दिया था कि मतलब आ, आठ लोगों का खाना होगा लगभग लगभग। और हम लोग थे चार, जबकि मैं अपना खुद ही लेके गई थी क्योंकि मुझे पूड़ियाँ नहीं खानी थी, मेरा मन नहीं था तो मैंने अपने लिए रोटी बनाई ली थी और रोटी लेके गई थी। और ये देखिए पापा खा रहे हैं। और बूढ़े लोगों का बहुत समस्या हो जाती है, बहुत दिनों से सर्दी पड़ रही है तो वो उनका थोड़ा सा हो जाता है कि इतनी सर्दी हो रही है, धूप नहीं निकल रही है, पूरा दिन कहाँ तक घर के अंदर घुसे रहें, बूढ़े लोगों को तो समस्या होती ही है ऐसे में। फिर इसके बाद ये देखिए, हम लोग खाना खा लेंगे, फिर रिपोर्ट आ चुकी थी यहीं पे, गाड़ी पे दे के गया था वो लड़का। और ये देखिए, ये है बेतवा नदी। तो ओरछा जानते होंगे आप लोग तो ओरछा से हम लोग क्रॉस कर रहे हैं अभी ये नदी। और यहाँ जब हम मैं गई थी ना, तब मुझे ये नदी वदी कुछ दिखी ही नहीं थी कोहरे की वजह से। और जब वापस आ रहे हैं तब दिख रही है, तब मुझे थोड़ा सा लगा कि मैं वीडियो बना लूँ। और काफ़ी फेमस नदी है और ओरछा भी फेमस है हमारे यहाँ। तो महलों के लिए भी और यहाँ पर रामलला भी हैं, कहते हैं अयोध्या में जिस समय आरती होती है उसी उसके बाद यहाँ पे होती है। और ये यहाँ की मशहूर मिष्ठान की दुकान है। और यहाँ से मैं ज़रूर ख़रीदती हूँ संयोग के लिए, क्योंकि उसको तो रहता है पांडे जी की पेड़े ज़रूर लाना, तो मैं पांडे जी के पेड़े ले रही हूँ। तो चलिए मिलते हैं अगले ब्लॉग में। बाय।